केवियोस खबरों के नई पहचान धन्सार मोड रंधीर वर्मा चौक श्टील गेट एवं विभीन छेत्रों में 144 धारा का निरक्षन हो रहा है प्रेशासन का कहना है कि सरकार के द्वारा लागू किया गया 144 के सोलवे दिन भी लोग इसको गम्भिटा से नहीं ले रहे इसलिए प्रेशासन हर चोराहे पर चेकिंग कर रही है कोई भी अनवस्यक तरीके से बाहर न घूमे सिर्फ काम या इमर्जंसी वाले लोग ही बाहर जा बात को और आगे बढ़ाते हुए उन्होंने बताया कि सरकार आम लोगों से अपील कर रही है अनवस्यक बाहर न घूमे घर पर ही रहे सुरक्षित रहे यदि कोई भी अनवस्यक बाहर घूमते हुए पकड़े जाते हैं तो उनके उपर कानूनी कारवाई की जाएगी जिनके लिए बाढ़ाई देगी है जिससे कारण से चेकिंग को जो पשה चेकिंग जो हमारे 21 देन से और ज्यादा चल लेइती इसको और ज्यादा हाड कर दिया गया है इस ने धनवात पईली पैज क्या हो रही है और किस प्रसकार पर आप लोग चेकिंग कर रहा है पहले से भी चेकिंग रिवस्ता यहां अच्छी थी और अभी आज माननिय प्रधान मंतरी की घोशना के बाद में और भी शक्ति बरतने का निर्देश दिया गया है तो वकाईदे सभी गाड़ियों को चेक किया जा रहा है और ऐसा अभी तक कोई वाक्या मिला नहीं है कि जो अविश्चे घूमते हुए पाए गए हूं किसी कर्या लेके कायरी से ही जा रहे हैं लोग या किसी आविश्यक कायरी से ही जा रहे हैं अभी यहां इस चेक पोस्ट में तो ऐसी कोई घटा नहीं अभी सामने आई है अभी जो 21 दिन का लॉकडाउन अज़र 21 दिन के बाद 11 दिन का लॉकडाउन हो चुका है इसमें सर आप तो क्या कहना पड़ेगा किसा आम आदिमी को बहुत जादा प्रॉब्लेम से प्रॉब्लेम फेस करने कर रही है यह उनिस दिन के लोगडान में और भी जा प्यूंकि स किस जैसे दो बजे के बाद अगर कोई इंसान बाहर जोंते हुए जाए तो उसके क्या कानौन करवाई कर रहे हैं तो फिर उनको चलान के लिए फिर भेजा जाता है था निवे गाली सहीट इसमें तो हम लोग मने स्टाफ जो आर अबी से सेल कर भी बैंक स्टाफ उसको हम लग करवाई नहीं करवाई नहीं करवाई है जो बिनना वोय गैवाई गोगार विना जो घुम रहे हैं उसकर अमने करवाई कर रहे है असब जो आनावशन तरीकर पास देखा ले ता यह फिर कोई बीचिछका आखकर निकंग बेरिफाई के सब्सक्राइब देखते हैं कि अगर कोई भी आनवसे तरका से भूने जाए उसको वन आईपीसी के दरा वन एक्टीएट में लागू किया जा रहा है तो सब्सक्राइब आप इस चीज को कर रहा है इसमें वरी व्योप्ता दिखारी लगमने इसमें के ज़त कर रहे हैं आगे करवाईजे क्या करना है उसमें पर लोगति देंगोंसब्सक्राइब